अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट इमरान शम्स मेमन। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे साबुन में इस्तेमाल एक केमिकल जिसका नाम propylene glycol है और जिसको PG भी कहा जाता है। वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें क्योंकि आखिर तक देखने से आप लोगों को मुकम्मल मालूमात मिलेगी। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज की वीडियो में और वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि साबुन के हवाले से आपको मज़ीद मालूमात हासिल होती रहे। तो चलते हैं वीडियो की जानिब। और वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से Propylene Glycol एक लिक्विड केमिकल है जो कि ग्लिसरीन से काफ़ी मुशाबहत रखता है। साबुन में एक आम जुज़्व के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। साबुन में पानी का दखूल बढ़ाने में मुअस्सर साबित होता है। Propylene Glycol और तमाम इस्तेमाल किए गए केमिकल्स को Propylene Glycol के ज़रिए मज़ीद मुतहर्रिक और बढ़ाया जा सकता है। Propylene Glycol केमिकल दीगर सेहत के मौज़ूआत के ख़दशात का बाइस बनता है और तमाम इस्तेमाल किए गए केमिकल्स को Propylene Glycol के साबुन में Propylene Glycol एक ही humectant है, जिसका मतलब है कि ये स्किन के ऊपर पानी पर मबनी अज्जा लेकर जाता है। ये साबुन में नमी को भी जज्ब करता है, बैक्टीरिया की अफजाइश को कम करता है, मसनूआत को ज़्यादा देर तक चलने में मदद करता है। Propylene Glycol चिड़चिड़ापन और एलर्जिक कॉन्टैक्ट dermatitis के साथ साथ इंसानों में छपाकी के साथ मुंसलिक है और हसासियत के असरात Propylene Glycol की तादाद में दो फीसद तक कम हो सकते हैं। Propylene Glycol चिड़चिड़ापन और एलर्जिक जैसे कि आपको बताया गया है कि Propylene Glycol एक humectant है, जिसका मतलब है कि ये एक ऐसा जुज़्व है जो जिल्द और बालों में नमी बरकरार रखने के लिए साबुन और कॉस्मेटिक्स में शामिल किया जाता है। Propylene Glycol को इंसानी स्किन अच्छी तरह से बर्दाश्त करती है और खारिश या जलन का बाइस नहीं बनती। ये कुछ अद्वियात, साबुन, कॉस्मेटिक मसनूआत, एंटीफ्रीज और दीगर सनती मसनूआत में भी इस्तेमाल होता है। Propylene Glycol आम तौर पर खाने के स्टोरेज के इजाफे के तौर पर इस्तेमाल होता है। ये नमी को बरकरार रखने के साथ साथ रंगों और जायकों को तहलील करने में मदद करता है।
क्या ये कुदरती है? अगरचे बायो बेस्ड propylene glycol की तैयारी में इस्तेमाल होने वाले ख़ाम माल को कुदरती तौर पर हासिल किया जाता है, propylene glycol को कुदरती नहीं कहा जाता है क्योंकि ये एक केमिकल से दूसरे में तब्दीली से बनता है। Propylene glycol खाने की सनत, कॉस्मेटिक प्रोडक्शंस, साबुन साजी और दवा साजी की एप्लीकेशंस में इस्तेमाल होता है। लेकिन propylene glycol का इस्तेमाल इसके जहरीले असरात की वजह से महदूद या कम मिकदार में होता है। Propylene glycol और ग्लिसरीन के दरमियान बुनियादी फ़र्क यह है कि propylene glycol के दो ओ एच ग्रुप होते हैं, जबकि ग्लिसरीन के तीन ओ एच ग्रुप होते हैं। जब propylene glycol को ज़्यादा मिकदार में लगाया जाता है तो ये तेज़ रफ्तार दिल की धड़कन, दिल की ताल के मसाइल, कम ब्लड प्रेशर का बाइस बनता है। अगरचे propylene glycol को आमतौर पर महफूज समझा जाता है, जब ज़्यादा मिकदार में या तवील अरसे तक इस्तेमाल किया जाता है तो propylene glycol जहरीला हो सकता। Propylene glycol से रिपोर्ट किए गए मनफी असरात में मरकज़ी आसाबी निज़ाम सी एन एस का जहरीलापन, हाइपरऑस्मोलरिटी, हीमोलिसिस, कार्डियक अरिथमिया, एजिटेशन और लैक्टिक एसिडोसिस शामिल है। Propylene glycol, जिसको आम ज़बान में PG भी कहा जाता है, जो कि लिक्विड साबुन, शैम्पू और लोशन को गाढ़ा करने के लिए भी जाना जाता है और साबुन में इस्तेमाल से साबुन में दरारें या क्रैक्स वगैरह नहीं लाता। इसी वजह से उसे एंटी क्रैक भी कहा जाता है। Propylene glycol आमतौर पर साबुन में दो फीसद तक इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसकी वजह से साबुन नरम रहता है और साबुन में नमी बरकरार रहती है। इसकी वजह से साबुन को मियारी रुकता है और साबुन में दरारें पैदा नहीं होती। हमने इस वीडियो में साबुन में इस्तेमाल propylene glycol के बारे में बहुत कुछ सीखा है। साबुन में propylene glycol का इस्तेमाल एक अहम असर डालता है। जब हम इस वीडियो को देख रहे हैं तो हमें पता चला कि propylene glycol इस्तेमाल करने के कई फ़ायदे हैं। इसके साथ मुझे इजाज़त दीजिए। अपनी दुआओं में हमेशा याद रखना। ज़िंदगी ने साथ दिया तो मिलते हैं अगली वीडियो में। आपका दोस्त, आपका भाई इमरान शम्स मेमन, पाकिस्तान जिंदाबाद।